नमस्ते भारत, मैं हूं RAMPRAKASHGAUTAM और आप देखेंगे जीएसटी काउंसिल का जो 48 जीएसटी मीटिंग हुई थी, उस मीटिंग में नोटिफिकेशन नंबर 26 और 27 तो ऑलरेडी आप लोगों ने देख ही लिया और 26 पे दो वीडियो मैं आपको बना के दे भी दिया हूं, जिसमें इंपॉर्टेंट दो जो था, बाकी लगभग 20 से ज़्यादा उसमें चेंजेज हुए हैं, उसका हम आगे बात करेंगे। उसके साथ ही Circular आपके सामने आप देखेंगे कि Circular NO. 183 से लेके Circular NO. 188 तक सर्कुलेट किया गया। तो इन सबको हम धीरे-धीरे वीडियो के माध्यम से आपके पास आएंगे, लेकिन आज मैं आपसे डिस्कस करूंगा Circular NO. 183 के बारे में। सारे Circular और नोटिफिकेशन मेरे telegram चैनल पे आपको मिल जाएगा, learning point GST RAMPRAKASHGAUTAM पे जाकर, ठीक है, वहां से ले लीजिएगा। 183 में कहता है clarification to deal with difference in input tax availed in form GSTR 3B as compared to that detailed in form GSTR 2A for financial year 17-18 and 18-19. अब यहाँ पे मैं आपको लेके चल रहा हूं, ये Circular आपका है। इस Circular से पहले एक गीत आपने सुना होगा, मैं आपको जरा सुनाता हूं, जरा ध्यान से इस गीत को सुनिएगा और इस गीत के साथ ही इस Circular को हम स्टडी करेंगे।
जिसका मुझे था इंतजार, जिसके लिए दिल था बेकरार,
था बेकरार वो घड़ी आ गई आ गई है। देखो, जिसका हमें था इंतजार वो घड़ी तो आ गई, यानी कि वो Circular आपके पास आ चुका है। लेकिन इस Circular में आगे क्या होगा एक बार और सुन लीजिए थोड़ा सा इस गीत को।
प्यार में हद से गुजर जाना है, जीना है तुझको या मर जाना है।
प्यार में मतलब जीएसटी में, प्यार में हद से गुजर जाना है का मतलब है जीएसटी में हद से गुजर जाना है। अब जो ये हद से गुजरने की बात है, यहाँ पे 2A और 3B का जो क्वेरीज है, डिफरेंसेस है, उसका क्लेरिफिकेशन लेके ही आए हैं, लेकिन ये 17, 18 और 18, 19 दो साल के लिए। अब आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि ये जो क्लेरिफिकेशन है 2017-18 का, 18-19 का, वो मैं अभी ले लूं, तो इसके लिए इन्होंने एक बहुत अच्छा सा इसी Circular का सबसे लास्ट पॉइंट हम एक बार पढ़ लेते हैं, जिसमें इन्होंने लिख के दिया है कि ये Circular किन के लिए इंपॉर्टेंट है। सारे लोगों को खुश होने की जरूरत नहीं है।
सारे लोगों को खुश होने की जरूरत नहीं है। कहता है these instructions will apply only, जब ओनली वर्ड लिख के आ जाए ना दोस्त, ये ओनली ओ एन एल वाई, तो ये बड़ा रिस्की वर्ड होता है। इसका मतलब समझ जाओ कि कुछ ना कुछ रिस्ट्रिक्शन है। To the ongoing proceedings in scrutiny, audit, investigation etcetera for financial year 17, 18 and 18-19 and not to the completed proceedings. जो 17, 18, 18, 19 का जो भी केस अभी प्रोसीडिंग में है, स्क्रूटनी में है, ऑडिट में है, इन्वेस्टिगेशन में है, उनके लिए ये सर्कुलर इंपॉर्टेंट है। उनके लिए ये कूड़े की तरह है जिनके लिए ये कंप्लीट हो चुका है आपका ऑडिट। तो जैसे मेरे जैसे आदमी के लिए तो ये भैया कोई यूज के लिए नहीं है। तो जिसके लिए मुझे था इंतजार वो घड़ी नहीं आई, नहीं आई, ठीक है। अब however these instructions will apply in those cases for financial year 17, 18 and 18-19 where any adjudication, adjudication or appeal proceedings are still pending. हाँ, 17, 18, 18, 19 का उन लोगों के लिए ये और अप्लीकेबल हो सकता है जिनका एडजुडिकेशन या अपील अभी प्रोसेस में, यानी कि अभी चल रहा है तारीख पर तारीख, वहां पे ये अप्लीकेबल हो सकता है। अब क्या-क्या हुआ है, क्या सिनेरियो है, उसको हम एक बार और देखते हैं। थोड़ी सी और इस गीत को हम आगे सुन लेते हैं।
मुझ पे जो गुजरी
तू क्या जाने
तू क्या समझे
ओ दीवाने। वाकई सच कह रहा हूं, टैक्स पेयर्स पे क्या गुजरी वो क्या जाने जीएसटी काउंसिल, मुझ पे क्या गुजरी वो क्या जाने ये जीएसटी काउंसिल। जेटली साहब से लेके सीतारमन जी हमारे बीच आ चुके हैं। आज ये कह रहे हैं कि जो सेक्शन 16 है, ये सेक्शन 16, ये जानते हैं ये सेक्शन 16 क्या है, आप लोगों को याद होगा। इस सेक्शन 16 जो है ना, ये ITC से रिलेटेड, ये बताता है कि क्या एलिजिबिलिटी आपकी होनी चाहिए और क्या कंडीशंस आपको फॉलो करना है, फिलअप करना है, उसके बाद ही आपको जीएसटी का ITC मिलेगा। अब उसमें ये, ये भी कह रहे हैं कि एक्चुअली जीएसटी 2017 में नया नया आया था तो लोग इसको सही से फॉलो अप नहीं कर पाए, टू ए सही से अपडेट नहीं हो पाया, थ्री बी R one ये सब सही से नहीं हो पा रहा था। तो इसके लिए इन्होंने जो भी मिस्टेक्स हुई है सत्रह अठारह में, कुछ सिनेरियोज लेके आए हैं कि किस किस तरह की गलतियाँ हुई होगी जिसको ये ठीक करेंगे। तो एक बार थोड़ा सा और हम इस गीत को सुनते हैं। आज बहुत रोमांटिक तरह से इस सर्कुलर को हम पढ़ते हैं।
लेके रहूँगी बदला तुझसे, आई हूँ दिल की आग बुझाने। ओ,
अब समस्या ये है इस गीत में कर रही है कि लेकी रहूँगी बदला तुझसे आई हूँ दिल की। तो यहाँ पे अब बदला कौन लेगा इसको पढ़ के पता चलेगा, ये हम बदला लेंगे या काउंसिल यानी टैक्स पेयर बदला लेगा या काउंसिल। सिनेरियो इन्होंने कहा कि पहला सिनेरियो ने कहा कि where the supplier has failed to file GSTR one, मतलब इस केस में क्या हुआ, सप्लायर ने जीएसटीआर वन फाइल ही नहीं किया लेकिन उसने थ्री बी फाइल कर दिया, due to which the supplies made in the said tax period do not get reflected in form GSTR two A of the recipient. अब क्या हुआ, सत्रह अठारह अठारह उन्नीस में तो टू ए से ही चल रहा था अपना ITC. अब हुआ क्या कि जीएसटीआर वन फेल कर गया, जीएसटीआर वन फाइल नहीं किया बट उसने थ्री बी फाइल कर दिया, अब टू ए में तो आया ही नहीं। तो इसके लिए इन्होंने क्या कहा, एक देखिए प्रोवाइडेड इन पैरा फोर बेलो आपको हर कॉलम में मिलेगा। इन्होंने कहा, एक का मैं पढ़ के बता देता हूं। In such cases the difference in ITC claimed by the registered person in his return in form GSTR three B and that available in form GSTR two A may be handled by following the procedure. एक प्रोसीजर इन्होंने पैरा फोर में दिया है, उसी प्रोसीजर के अनुसार मुझे आगे चलना है। ये देखिए आपको सब जगह ये मिला है कि प्रोवाइडेड इन पैरा फोर बेलो, तो सबका आंसर पैरा फोर में है। सिनेरियो हम समझ लेते हैं। पहला सिनेरियो तो आपने समझ लिया कि जीएसटीआर वन फाइल ही नहीं किया लेकिन थ्री बी फाइल कर दिया था। दूसरा कहता है कि where the supplier has filed form GSTR one, GSTR one तो फाइल कर दिया, as well as return in form GSTR three B, GSTR three B भी उसने फाइल कर दिया, बट उसने पर्टिकुलर सप्लाई जो था किसी एक पार्टी का या किसी एक बिल का, वो जीएसटीआर वन में शो नहीं किया, तो उस केस में हम क्या करेंगे। उसके लिए भी इन्होंने कहा कि आगे मैं जो पैरा फोर दे रहा हूं उसको एक बार पढ़ लीजिए। नेक्स्ट थर्ड सिनेरियो इनके पास ये है कि supplies were made to a registered person and invoice is issued as per rule 46 of CGST rule containing GSTN of the recipient.
इन्होंने एक registered person को सेल किया, सप्लाई किया और एज पर सीजीएसटी रूल 46 के अनुसार इन्होंने tax invoice भी इसको इशू किया और जो tax invoice इन्होंने रूल 46 के हिसाब से इन्होंने जो इनवॉइस दिया, उस इनवॉइस में रेसिपेंट का जिसको इन्होंने माल बेचा उसका जीएसटी नंबर भी मेंशन है। लेकिन क्या होता है, supplier has wrongly reported the said supply as B to C. अब गलती से क्या हुआ कि जो supplier था, जो सेलर था, उसने इस सप्लाई को गलती से बी टू बी की जगह बी टू सी में कर दिया, तो उसका भी प्रोविजन, उसका भी सॉल्यूशन इन्होंने कहा कि पैरा चार में जाके एक बार पढ़ लो, ठीक है। अब बी टू बी की जगह कर दिया। अब यहाँ पे भी अगला एक इन्होंने सिनेरियो दिया, चौथा सिनेरियो कि where the supplier has filed form GSTR one as well as return in form GSTR three B. यहाँ क्या हुआ कि इन्होंने जीएसटीआर वन भी फाइल कर दिया, GSTR three B भी फाइल कर दिया, but he has declared the supply with wrong GSTN of the recipient in form GSTR one. कई केस में आपको दिखता होगा कि जैसे मान लीजिए मैं RAMPRAKASHGAUTAM हूं, मेरा सेल हुआ, माल मैंने परचेज किया सेलर से, मैंने रेसिपेंट हूं और मेरा जो जीएसटीएन नंबर है वो गलत डल गया, या गलत डलने के साथ साथ या ये भी मिस्टेक हो सकती है कि RAMPRAKASHGAUTAM के जीएसटीएन नंबर पर श्याम प्रकाश राय का जीएसटीएन नंबर चढ़ा दिया गया हो, ये भी गलत हो सकता है। तो इसलिए अगर ये भी सिनेरियो आता है आपको तो आपको पैरा नंबर फोर को देखना है। लेकिन इसके साथ साथ एक इन्होंने इन एडिशन में एक ऑफिसर को इन्होंने ड्यूटी क्या दे दिया, उसे हम लोग एक बार पढ़ लेते हैं। लेकिन उससे पहले एक बार थोड़ा सा और मैं इस गीत को सुन लेता हूं और आपको सुना देता हूं।
कातिल मेरी नजरों से बच के कहाँ जाएगा, कातिल मेरी नजरों से बच के कहाँ जाएगा, दिया है जो मुझको वही तो मुझसे पाएगा। वो घड़ी आ गई, आ गई फिर मन के जिगर में उतर जाना है, मार देना है तुझको या मर जाना है।
देखिए कहता है कातिल मुझसे बच के कहाँ जाएगा। भैया सही बात है, बच के कहाँ जाओगे अगर जीएसटीएन नंबर गलत दे दिए हो या एक दूसरे का दे दिए हो तो इसके बारे में कहता है कि the proper officer of the actual recipient shall intimate the concern jurisdictional tax authority of the registered person. अब कहता है जिस एक ऑफिसर की ड्यूटी लगेगी वो क्या करेगा कि जो वास्तविक रेसिपेंट है उसको अथॉरिटी के थ्रू उसका जो भी जुरिस्डिक्शनल होगा टैक्स अथॉरिटी, जो भी सुपरिंटेंडेंट इंस्पेक्टर जो भी होगा उसके थ्रू registered person को बताया जाएगा who GSTN has been mentioned wrongly, जिसका जीएसटीएन गलत चढ़ गया है। That ITC on those transactions is required to be disallowed. अब गलती से अगर आ गया जीएसटीएन नंबर किसी का और एक्चुअल में उसको सेल हुआ ही नहीं, तो उसने जो ITC लिया होगा उसको डिसअलाउ कर दिया जाएगा। If claimed by such recipient in their form GSTR 3B, अगर उसने क्लेम कर लिया है तो। However, allowance of ITC to the actual recipient shall not depend on the completion of the action by the tax authority or such registered person whose GSTN has been mentioned wrongly, and such action will be pursued as an independent action. अब आपके दिमाग में आ गया होगा कि ए से लेकर डी तक ये जो चार सिनेरियो दिया गया है, इस चारों सिनेरियो में ये provided in para 4 below, provided in para 4 below, provided, provided in para 4 below, ये खाली चारों जगह ये प्रोवाइडेड इन पैरा बेलो ही क्यों लिखा हुआ है, ये पैरा 4 है क्या, इसको हम लोग एक बार जान लेते हैं। आगे कहता है कि the proper officer shall first seek the details from the registered person regarding all the invoices on which ITC has been availed by the registered person in his form GSTR 3B, but which are not reflecting in his form GSTR 2A. Proper officer पहले तो सारे डिटेल्स को registered person का जितना भी डिटेल्स है उसको ये अपना देखे कि जीएसटी registered person ने जो फॉर्म GSTR 3B में ITC क्लेम किया है लेकिन वो 2A में रिफ्लेक्ट नहीं किया है। He shall then ascertain fulfillment of the following conditions of section 16 of CGST Act in respect of the ITC availed on such invoice by the said registered person. उसके बाद वो देखेगा कि क्या वो 16, six, अ, सेक्शन 16 को जो भी कंडीशंस हैं उसको फॉलो किया है कि नहीं। अब ये सेक्शन 16 के जो कंडीशंस हैं, इसको मैं थोड़ा सा इस सेंटेंस को मैं हाईलाइट किया हूँ, इसको मैं आगे यूज करूँगा और आपको वहाँ मैं फिर से पूछूँगा तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है दोस्त, ठीक है। इसको मैं बहुत डार्क येलो कर दिया हूँ ताकि आपको दूर से दिखे और याद रहे। पहला कंडीशन इन्होंने दिया कि अगर उसने ITC क्लेम कर लिया है तो क्या he is in possession of a tax invoice और debit note. अगर उसने ITC लिया है बायर ने तो क्या उसके पास tax invoice या debit note है issued by the supplier, supplier के थ्रू किया हुआ कि नहीं। पहला कंडीशन ये फुलफिल हो रहा है कि नहीं। दूसरा देखेगा that he has received the goods और सर्विसेज और बोथ, क्या उसने खाली इनवॉइस ही तो नहीं ले लिया या debit note नहीं लिया, क्या उसने एक्चुअल में गुड्स को परचेज किया या सर्विस उसने लिया है कि नहीं सप्लायर का। और तीसरा इन्होंने कहा कि he has made payment for the amount towards the value of supply along with tax payable thereon to the supplier. उसके बाद इन्होंने एक इंपॉर्टेंट चीज कह दिया कि उसने जो गुड्स परचेज किया या सर्विस उसने लिया, इसका उसने with tax amount payment supplier को किया कि नहीं। तो ये तीन कंडीशन हमें देखना है। पहला, आपके पास tax invoice और debit note होना जरूरी है, दो में कोई एक चीज जो भी कंडीशन हो। दूसरा है उन्होंने कहा कि गुड्स या सर्विस एक्चुअल में सप्लाई होना चाहिए और रेसिपेंट उसे रिसीव किया हो। और थर्ड इन्होंने कंडीशन क्या दिया कि जो आपने सर्विस रिसीव किया है या परचेज किया है गुड्स का, उसका विद टैक्स आपने सप्लायर को पेमेंट किया कि नहीं किया। ये तीन कंडीशन आपको फुलफिल करना है। उसके साथ साथ उस ऑफिसर को ये भी देखना होगा कि वो चेक करेगा कि क्या कोई अकॉर्डेंस टू सेक्शन 17 और अकॉर्डेंस टू सेक्शन 18 ऐसा कुछ तो नहीं है ITC जो अवेल कर दिया गया है। जैसा कि चाहे इसमें टाइम पीरियड की बात किया जाए, ये सेक्शन 16 सब सेक्शन 4 की, या फिर इनएलिजिबल ITC है या ब्लॉक ITC है, ऐसा तो कोई नहीं ले लिया गया है। उसके बाद इन्होंने बताया कि 4.1 में ये कह रहे हैं कि in order to verify the condition of clause C of subsection 2 of section 16 of CGST Act that tax on the said supply has been paid by the supplier, the following action may be taken by the proper officer. इन तमाम चीजों को देख के अगर ये तीन चीज फुलफिल कर रहा है, फुलफिल कर रहा है रेसिपेंट और ये ऑफिसर को लगता है कि ये सारी चीजें जेन्युइन है, तो ऑफिसर अब आपको एक्चुअल में एक्शन क्या लेगा, क्या करेगा ये इन सारे केसों में, उसके बारे में आगे की पैरा में बताया जा रहा है। अगला पैरा ये बहुत अच्छी बात बताया कि difference between the ITC claimed in form GSTR 3B and that available in form GSTR 2A of the registered person respect of a supplier for the said financial year exceeds rupees 5 lakhs। यानी कि जो ITC लिया गया है उसका GSTR 3B और GSTR 2A के बीच दोनों का डिफरेंस अगर 5 लाख रुपया से ज्यादा होता है तो ऑफिसर क्या करेगा, तो प्रोफेसर ऑफिस, अ, प्रॉपर ऑफिसर जो है वो registered person को कहेगा कि आप एक सर्टिफिकेट मुझे ला के दीजिए। तो अब सवाल होता है कि ये सर्टिफिकेट कौन ला के देगा, तो ये सर्टिफिकेट किससे ला के देगा, तो जी ये सर्टिफिकेट ला के देगा किसी चार्टर्ड अकाउंटेंट से या कॉस्ट अकाउंटेंट सीएमए से। अब ये चार्टर्ड अकाउंटेंट या सीएमए इन दो लोगों को पावर दिया है जीएसटी ने कि आप दो लोग फुलफिल करके बताइए, मतलब सर्टिफाई करके बताइए कि इन्होंने फुलफिल किया है कि नहीं, ये ITC लेने के काबिल हैं भी कि नहीं। कहा ठीक है दे देंगा, लेकिन अब उसके बाद कहा कि ये नहीं करना है कि कोई भी and associate and sons and associates ऐसे नहीं, एंड कंपनी नहीं, बाकायदा अगर आप सीए हैं तो आपको जो यूडीआईएन जनरेट करना है वो आईसीआई के पोर्टल से, और यदि आप सीएमए हैं, कॉस्ट अकाउंटेंट हैं, तो आपको जो सीएमआई का जो पोर्टल है वहां से यूडीन जनरेट करके सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। अब आगे कहता है और क्या करना है भैया, ये तो वो कंडीशन था, तो उसके आगे थोड़ा सा इस गीत को और सुन लीजिए।
जादू तेरा किस पे चला, होगा किसी दिन ये फैसला। वो घड़ी आएगी आएगी जाना, तूने अभी ये कहाँ जाना है, किसे जीना है और किसको मर जाना है।
अब जादू किसका चलता है? देखिए जादू यहाँ क्या चल रहा है, पाँच लाख से ऊपर वाले में तो सीए साहब या सीएमए साहब, ये दो कोई देंगे सर्टिफिकेट, वो भी आपको यूडिन से रजिस्टर, मतलब यूडिन से बाकायदा यूडिन जनरेट करके यूडिन नंबर के साथ अपना साइन करके। लेकिन कहता है कि अगर यही डिफरेंस जो ITC आपने क्लेम किया है GSTR-3B और GSTR-2A के बीच, वो अगर आपको पड़ता है पाँच लाख रुपए तक, अप टू फाइव लाख रुपए तक, तब क्या होगा? तो अब होगा कि वो प्रो-, प्रॉपर ऑफिसर जो इन्वेस्टिगेशन कर रहा है, जो ऑडिट कर रहा है, वो officer shall ask the claimant to produce a certificate from the concerned supplier. ये ऑफिसर क्लेमेंट को जो क्लेम किया है ITC का, उसको कहेगा कि अपने सप्लायर से एक सर्टिफिकेट लाके दो, to the effect that said supplies have actually been made by him. वो सर्टिफिकेट पे लिख के देगा कि जी ये जो सप्लाई मैं किया हूं ये बाकायदा मैंने ही किया है, and the tax on said supplies has been paid by the said supplier in his return in form GSTR-3B. वो कहेगा अपने सर्टिफिकेट में लिखेगा सप्लायर कि जी बिल नंबर इतना इतना डेटेड इतना गुड्स सो एंड सो हमने सेल किया है या हमने सप्लाई किया है, हमने सर्विस दिया है, सेल या सॉरी सेल या सर्विस जो भी है उसका हमने सप्लाई किया है, और सप्लाई के साथ साथ उस पे जो टैक्स अमाउंट है वो टैक्स अमाउंट हमने बैंक जीएसटी को जमा भी थ्री बी के थ्रू कर दिया है। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीज था। आइए अगला एक बार इस गीत को फिर सुनते हैं आगे क्या कहता है। अब जो कहता है वो थोड़ा सा बड़ा इंपॉर्टेंट है, सुनने वाला चीज है।
होगा तेरा आशिक जमाना, औरों का दिल होगा तेरा निशाना। नाज न कर यूँ तीरे नजर में, आए हमें भी तीर चलाना।
देखिए यहाँ पे अब ये आ गया कि नाज ना करना है, होगा तेरा आशिक जमाना वाली बात यहाँ पे अब आ चुकी है आपके पास।
यहाँ पे क्या आ गई अब बात आपके पास, आशिक होगा तेरा जमाना पर हम भाई नहीं है। ये चीज यहाँ पे कर रहा है 4.2 में। मैंने अभी आपसे कहा था ऊपर एक पैरा को थोड़ा सा हाईलाइट कर लेने के लिए, हाईलाइट करके पढ़ने के लिए अगर आपको ध्यान होगा तो, और हमने किया भी था। ऊपर जब ये फुलफिल कर रहे हैं, थोड़ा सा हम ऊपर चलते हैं, जब यहाँ पे ये कंडीशन सेक्शन 16 में ये तीन कंडीशन दे रहे हैं और इसके साथ साथ पैरा 4 भी दे रहे हैं, तो 4.2 में ये ऐसा क्यों कर रहे हैं? ये तो भैया गड़बड़ हो गया ना। ये तो मतलब जो कर दिया, मतलब ये समझ से बाहर की बात है। 4.2 नंबर जो इनका पैरा है ये बड़ा थोड़ा सा अटपटा सा लग रहा है, लेकिन जब लॉ है, जब इन्होंने लिख दिया, सर्कुलर सर्कुलेट कर दिया, तो होगा तो वही जो चाहेंगे यही। तो ये कहता है कि अगर मार्च 2019 तक अगर जीएसटीआर 1 नहीं फाइल होता है तो वहां पे आपको अलाउ नहीं किया जाएगा ITC. साथ ही नेक्स्ट इन्होंने जो इम्पोर्टेंट चीज आगे और कहा, वो आपको यही कहा गया जो कि मैं आपको पहले ही कह दिया था कि जिनका कंप्लीट हो चुका है प्रॉपर 17 18 18 19 का जीएसटी का प्रोसेस, उनको कोई भी बेनिफिट यहां से इस सर्कुलर से होने वाला नहीं है। तो ये ध्यान रखना है आपको। बाकी ये वही सब चीज कह रहे हैं कि ये किसके लिए एप्लीकेबल है नहीं है। तो जिसका मुझे था इंतजार वो घड़ी आ गई कि नहीं आ गई, ये आप लोग बताइएगा कि आपके लिए ये घड़ी आई कि नहीं। तो चलिए इस वीडियो को हम यहाँ खत्म करते हैं। Thank you, bye bye.